यह आज शरह है कि परिमान परिक्षण की भी आलोचना की गए पूछा गया देश के सामने कौन सा खत्रा था मैं 1974 में सदन में था जब शिर्मति इंद्रा गांधी के ने तुक्त में परिमान परिक्षण किया गया था हमने उसका स्वागत किया था परिक्षण में थे फिर भी स्वागत किया था क्योंकि देश की रक्षा के लिए वो किया गया था उस समय कौन सा खत्रा था क्या आत्म रक्षा की तैयारी तब होगी जब खत्रा होगा अगर तैयारी पहले से हो तो जो खत्रा अगर आने वाले तो खत्रा भी दूर हो जाएगा खत्रा अमल में नहीं आएगा और इसलिए हमने पर्मार परिक्षा करने का फैसला किया हमारे कायर कम कांगे उसमें लिका हुआ है कोई छुपी भी बात नहीं थी कोई रहस्य नहीं था अज्यक्ष मोदे पर्मार परिक्षन के बारे में श्रीच अंद्र शेखर जी ने कुछ विचार विक्ट किये मुझे खेद है कि मैं उनके विचारों से सहमत रही हो सकता उनके चिंतन की एक विश्व चुधारा है लेकिन पचास साल का हमारा अनुबो क्या बताता है क्या रक्षा की मामले में हमें आत्म निर भर नहीं होना चाहिए के वले एक पड़ोसी नहीं हमारे अने एक पड़ोसी है इस समय योर्प में क्या हो रहा है वो एक चेताव नहीं है पोखरान टू कोई आत्म श्लागा के लिए नहीं था कोई पुर्शार्थ के प्रक्षिकरण के लिए नहीं था लेकिन हमारी नीती है और मैं समझता हूँ ये देश की नीती रही है कि मिनिमम टिटरेंट होना चाहिए वो क्रेडिबिल भी होना चाहिए इसलिए परिक्षिन का फैसला किया गया उसके कारण कुछ कत्रिनाई आएंगी हमें मालूम था लेकिन देश उन कट्रिनाईयों का सफलता पूर वक्त सामना करेगा ये भी हमको दिश्वास था और ऐसा ही हुआ आर्थिक प्रचिबंद हमें आगे बनने से नहीं रोक सके रक्षा संबंदी फैसले करने से हमें जिरत नहीं कर सके लेकिन परीक्षण के साथ हमने ये भी ऐलाम किया कि हम पर्माण हत्यारों का प्रयोग करने में पहल नहीं करेंगे मौफस क्यूँ है हमने ये भी कहा कि जिनके पास पर्माण शस्त्र नहीं है हम उनके जुरत नहीं करेंगे हमने परीक्षण बंद करने का भी अलाम किया सच मुझ में पोखरण में हम एक और परीक्षण कर सकते थी लेकिन जब हमें लगा कि वह ज्यानिक तकाजा पूरा हो गया है तो उस परीक्षण को हमने छोड़ दिया है टमी हत्यार रक्षा के लिए जी हो सकते है युद्ध टालने के लिए उनका प्रेयों हुआ है इतने वर्षों तक योर्प में शानती रही दो श्विरों में बटे हुए विश्व में युद्ध नहीं हुआ इसके मूल में कहीं ने कहीं ये बात थी कि शक्ति संतुलन है और इसलिए एक दूसरे को छेड़ने से बाय आना चाहिए डिटरिंट के पीछे यही परिकल पनाएं इस पर सादा सारा सदन विचार करें इस बात की आवश्शक्ता है आलों चना तो अगली दोकी भी हुई है और उस दिन बड़ा विचित्र तश्र पस्टित हुआ जब सबेरे हमने अकभारों में पढ़ा कि हमारे एक पुराने मित्र ने हमारी एक पुरानी मित्र ने हमारे उपर दोशार ओपन किया है कि हम दबाव में आ गए हैं इसलिए अगली टू का परिक्षण रोक दिया गया है और उसी समय परिक्षण हो चुका था और अगली शिखा अपने गंतवने की ओर दोड़ रही थी अगर उस दिन हम परिक्षण न करते तो वो उनका वक्ता वे भ्रम पैदा कर सकता था विजेशों में भी भांती उत्पंड कर सकता था अज्यक्ष मोदें तेरा महीने के अपने कारिकाल में कभी हमने अंतर राष्ट की दबाव में आकर कोई फैसला नहीं किया नहमा अगे करें झाल्यक्ला कि एक हुcut अधिक्षण नहीं चीदी करने पैसलों ठीन कंशती है विजेशों पैसलों में आकपनी कर दो लेड़िश में तूपत Five